नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। यूक्रेन युद्ध 475 दिन से चल रहा है और जिस तरह से हम देख रहे हैं युद्ध की विभीषिका लगातार बढ़ रही है। यूक्रेन का Counter Offensive तेज होता जा रहा है। उसके दावे अनगिनत हैं कि उसने रूस के कब्जे वाले इलाकों में पैठ बनाई है, कुछ गांवों को वापस लिया है। आखिर इस युद्ध के पीछे जो नए हथियार आए हैं उनसे हासिल क्या, क्या यह युद्ध किसी दिशा में बढ़ रहा है? इस पे हम चर्चा करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ के साथ। प्रबीर, आज हम चर्चा करेंगे आपके साथ यूक्रेन युद्ध की। 475वां दिन है आज और जो यूक्रेन ने Counter Offensive शुरू किया है उसको लेकर अलग-अलग दावे हैं। यूक्रेन का कहना है कि उसने रूस के कब्जे वाले कुछ इलाकों पर घुसपैठ की है, रूस का अलग दावा है, लेकिन युद्ध लगातार चल रहा है और बहुत भीषण होता जा रहा है। दर्शक नक्शे पे देख सकते हैं, ये रूस है, ये यूक्रेन और यह कब्जे के इलाका जहां लड़ाई चल रही है।
हाँ, आप जो कह रहे हैं वो सही है कि अभी 475 दिन हो चुका है और भी कहाँ जाएगा उसकी कोई आ, क्या कहेंगे दिशा नज़र नहीं आ रहा है कि शांति की कोई स्थापना होने की संभावना है, ये नहीं आ रहा है। Counter Offensive की जो आपने बात की, तीन जगहों से Counter Offensive की बातें आ रही है। एक तो है कि आपकी डोनेस्क एरिया में यहाँ पर बाखमुत में कुछ जंग की खबर है, पर मूलतः इस इलाके में होने की खबर आ रही है। और जो मेन अटैक जो है लग रहा है इस इलाके में हो रहा है, और एक है कि हरसोन इलाके में जंग जो चल रही थी, पर वहाँ पर dam तोड़ने के बाद, टूटने के बाद उस इलाके में जंग का रूप क्या होगा इस वक्त साफ नहीं है।
ज़ेपोरिजिया, और एक ये है, हम्म।
तो सबसे बड़ी लड़ाई जो चल रही है लगता है इस इलाके में चल रही है, क्योंकि यहाँ से अगर ये यहाँ तक आ सकती है तो आपका रूस के साथ जो संबंध है क्राइमिया की, वो टूट जाएगी। हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं कि मूल Counter Offensive का जो कोशिश होगा कि क्राइमिया पहुंचने तक की जो पट्टी है, ज़मीन की पट्टी है, वो अगर तोड़ देंगे, उस पर काहे आगे यूक्रेन की फोर्सेस आ, आ जाएंगे तो अलग अगर हो जाएगा तो क्राइमिया को सहायता देने के लिए रूस के सिर्फ कर्च ब्रिज ही बचेगा।
जी, रूस की जो पूरी पट्टी है, जी।
तो ये जो मुख्य उद्देश्य था क्राइमिया के साथ रूस का एक लैंड ब्रिज कायम करना, तो एक उसका अगर स्ट्रेटेजिक देखें, हिसाब देखें, एक बहुत बड़ा उद्देश्य था रूस के लिए, क्योंकि बॉल्ट ब्लैक सी का कंट्रोल करने के लिए क्राइमिया की जो सेवास्टोपोल बंदरगाह है उसकी बहुत अहमियत रूस के लिए है।
जी। जी।
कहते सबसे एक ही उसके पास वार्म वाटर पोर्ट बने हैं जो मेडिटेरेनियन से कनेक्ट करता है, अटलांटिक ओशन से कनेक्ट करता है।
वार्म वाटर पोर्ट है। जी। जी।
पर ये इस अहमियत को भूलना हमें नहीं चाहिए कि लड़ाई के पीछे एक बहुत बड़ा उद्देश्य दोनों का इसलिए है कि क्राइमिया अगर रूस के हाथ से बाहर चला जाता है तो नेटो के लिए एक बहुत बड़ी जीत होगी।
जीत होगी।
और इसीलिए रूस की कोशिश ये होगा कि इस पट्टी बरकरार रखे। तो लड़ाई इस वक्त लगता है स्ट्रेटेजिक हिसाब से सबसे बड़ा ये है।
तो ऐसा दिखाई दे रहा है कि जो आप बता रहे हैं कि इन सारे इलाकों में आ, हमला तेज हुआ है, यहाँ से नीचे तक पहुँचने की तैयारी, यूक्रेन का जो Counter Offensive है, तो क्या नए तरह के हथियार हैं या नई रणनीति भी है कि देखें कि वो रूस के डिफेंस को कहाँ तक तोड़ सकते हैं?
देखिए, इस जो Counter Offensive की जो बात है उसके नौ क्या कहे के नौ ब्रिगेड्स नेटो ने तैयार किया है। करीब अस्सी हज़ार सेनाओं को उन्होंने ट्रेन किया है और उसको अस्त्र दिए हैं, टैंक्स दिए हैं, लेपर्ड टैंक्स है, इब्राहिम टैंक्स हैं और भी ब्रिटान ब्रिटानिया के भी टैंक्स इसमें शामिल है। तो नए हथियारें और भी दी है, पर टैंक्स मुख्य रूप में उन्होंने दी है। तो टैंक्स के साथ साथ जो होता है कि टैंक जाने के पहले माइन क्लियर करना पड़ता।
जी।
तो डिफेंस अगर देखें तो इस तरह के डिफेंस होता है कि डीप डिफेंस जो है इस तरह का तीन लाइन रूस की है और ये जाने की जो जगह है ये माइंस बिछाई जाती है उस पर। तो पहला काम होता है माइंस रिमूव करने के, हटाने का।
हटाना।
और अगर फ्लैट ज़मीन है तो टैंक्स इधर से उधर से जा सकते हैं। अगर उस तरह का टेरेन नहीं है, उस तरह का ज़मीन नहीं है, तो नैरो फ्रंट पे ही वो जा सकते हैं।
जी। हम्म।
तो एक तो यहाँ पर इस इलाके की जो अटैक्स हो रहे हैं वो लग रहा है कि नैरो फ्रंट है, क्योंकि टेरेन बड़े पैमाने पर स्प्रेड करने की टैंक्स के लिए नहीं है।
हम्म।
और इसीलिए वो रूस की जो कहेंगे डीप डिफेंस लाइंस है, जहाँ पर बहुत सारी चीज़ें रहती है, वहाँ माइंस तो पहले ही रहती है।
माइंस और बाकी सारी चीज़ें हैं। जी।
इसके बाद वहाँ पर ट्रेंचेस रहते हैं, ड्रैगन टीथ कहते हैं वो रहते हैं टैंक्स को फंसाने के लिए।
हम्म।
बहुत सारे इस तरह के डिफेंस होते हैं, वो डिफेंस तक पहुंच नहीं पाए हैं।
तो प्रबीर, आप बता रहे हैं कि लड़ाई तेज हुई है और लड़ाई की अलग-अलग रणनीति बन रही है और इसी बीच जो खबरें हैं वो ये भी हैं कि दूसरे इलाके में करीब सात आठ गांव यूक्रेन ने वापस लिए हैं रूस के कब्जे से।
ये जो पूरा इलाका है इसमें हम दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि रूस कहाँ है, यूक्रेन कहाँ है और जो लाल निशान है वहां पे जो लड़ाई चल रही है उसके बारे में दर्शक नक्शे के साथ देख सकते हैं।
देखिए, यहाँ पर लगता है जो यूक्रेन का मुख्य ऑफेंसिव है इस वक्त यहाँ केंद्रित है। अब जो आप लाइंस देख सकते हैं आपकी, ये ब्लू लाइंस है, तो ये यूक्रेन की टैंक्स वगैरह यहाँ से घुसने की कोशिश कर रही है, एरो के जरिए दिखा रहे हैं।
जी, ये जो हम एरो के जरिए दिखाने की कोशिश कर रहे हैं।
ये कहेंगे प्रोबिंग अटैक्स है, कहाँ पर इनकी डिफेंस टूट सकती है। और इस डिफेंस की पहला लाइन जो है, बस उसके जिक्र करूंगा, इसके बाद मैं जो कह रहा था, इसके बड़े-बड़े उसमें ड्रैगन टीथ जिस कहते हैं, ट्रेंचेस है, इस तरह का डिफेंस थोड़ा डीप में रहता है, थोड़ा अंदर होता है। और ये इलाके जो होते हैं जहाँ से वो आ रहे हैं, यहाँ पर माइंस बिछी होती है। तो पहला काम टैंक्स भेजने के पहले टैंक्स लाइन तोड़ने के लिए इस्तेमाल की जाती है।
जी। जी।
लैग, टैंक्स भेजने के पहले माइन रिमूवर, माइन स्वीपर जिसे कहेंगे, उसको भेजनी पड़ती है कि माइंस रिमूव करेंगे।
जी। हम्म।
पर अब जो देखने को मिल रहा है कि माइंस रिमूव करने के बाद भी ये तो माइंस रह रहा रह जा रहे हैं, ये तो माइंस जो है आजकल ऐसे हथियार है जिससे बहुत जल्दी तुरंत हवा से माइंस सब भेज सकते हैं कि वहाँ पर फिर माइंस बिछ जाए। तो लाइंस माइंस क्लियर नहीं हो पा रहा है, इसीलिए इनकी ऑफेंसिव यहाँ तक पहुँच ही नहीं पा रही है, वो इस इलाके में तक ही सीमित रह रहा।
जी। और काफी उनके टैंक्स भी क्षतिग्रस्त हो रहे हैं।
इस टैंक्स की ध्वंस होने की खबर मिली है कि टैंक्स की तस्वीरें हैं जो टूटी हुई है। पर बेसिक जो चीज़ देखिए, कुछ तो टैंक्स जाएंगे ही कि टैंक्स का काम ही है डिफेंस को ब्रीच करना, कुछ टैंक तो जाएंगे ही।
जी।
पर जो मुख्य सवाल ये है कि टैंक्स जाने की जो खबर है उसके साथ साथ डिफेंस तक, उनकी जो मेन लाइन ऑफ डिफेंस है वहाँ तक अभी तक पहुँच नहीं पाई है पाए हैं।
हम्म। जी।
ये है एक ही ब्रिगेड इस वक्त इस इलाके में है, फोर्टी सेवेंथ ब्रिगेड, जिसकी टैंक्स की तस्वीरें हैं,
तस्वीर है जिसमें कुछ ध्वंस हुए टैंक्स भी दिखाई दे रहे हैं,
दिखाई दे रहे हैं। और वो तस्वीरें और भी बहुत जर सारे आ रहे हैं कि लेपर्ड टैंक्स भी काफ़ी टूटे हैं यूक्रेन की। पर मुख्य बात जो है ये नहीं है कि टैंक्स टूटे हैं, टैंक्स तो कुछ तो टूटेंगे ही, पर सवाल ये है कि वो इनकी डिफेंस लाइन को अभी तक तोड़ नहीं पाए हैं, कि फर्स्ट लाइन ऑफ डिफेंस तक भी पहुंच नहीं पाई है।
टूटने ही हैं, युद्ध है।
ये है मुख्य इस वक्त की खबर। पर दो चीज़ सामने रखनी पड़ेगी। और इलाके में भी लड़ाई चल रही है, देखना पड़ेगा। जैसे आपने कहा डोनेट्स्क रीजन में लड़ाई चल रही है, आठ दस गांव, हालांकि बहुत छोटा सा मामूली पट्टी है जो वहाँ ये कब्जे करे हैं।
जी।
और टैंक जब आएंगे कुछ इलाके तक तो आएंगे ही।
हम्म।
सवाल है कितने टैंक्स बचते हैं, कितने टूटते हैं, एक तो ये चीज़ है।
जी।
और उसके साथ साथ ये भी हिसाब रखना पड़ेगा कि इस वक्त उनके तीन जो नए अस्त्र से सज्जित किए गए हैं, सुसज्जित किए गए हैं और इनको ट्रेन किया गया, उसके तीन ही ब्रिगेड इस अटैक में है और छः ब्रिगेड रिजर्व में है।
छह अभी छह रिजर्व में है।
तो ये प्रोबिंग अटैक्स का काम यही है कि कहाँ कमज़ोरी है और वहाँ पर तोड़ पाए लाइंस।
और और ताकत लगाएं।
अगर टूट जाता है लाइंस तो उस ब्रिज से आगे टैंक कॉलम आगे आए और जाके कोशिश ये करेंगे कि समुद्र तक पहुंचे, ताकि ये पट्टी जो आप डिस्कस कर चर्चा कर रहे थे, रूस की इस पट्टी को तो दो भाग में कर दे।
जी। जी।
तो वो इस वक्त कहीं भी उस जगह पे वो नहीं है जिससे हम कह सकते हैं इनको काफ़ी आगे बढ़े हैं। अभी भी अगर यथास्थिति बना रहता, इसका मतलब इनके पास जो नए हथियार और नए इनके ब्रिगेड्स हैं तो वो धीरे धीरे कमज़ोर होता जाएगा और यूक्रेन का इस उस उसके बाद खास बचेगा नहीं, क्योंकि नेटो को भी और अस्त्र देने का और कितना ट्रेन कर सकता है वो देखना पड़ेगा।
हालांकि दोनों तरफ से ही दावे हैं और ख़ास तौर से यूक्रेन के पक्ष में जो दावे हैं, नेटो के तमाम देश, 31 देश हैं, ऑस्ट्रेलिया भी अपनी तरफ से दे रहा है, साउथ कोरिया भी सपोर्ट कर रहा है, यानी तमाम देश अभी भी बोल रहे हैं कि हम आपको हथियार देंगे।
अस्त्र दे रहा है।
मैक्रोन ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा कि हम और हथियार देने के लिए तैयार हैं। और इसी बीच ये जो इलाका जो हमने पिछली बार जिस पे चर्चा की थी कि ये जो अहम dam टूटा और उसकी जो पूरी की पूरी स्थिति है, उससे किसको नुकसान हुआ, क्योंकि आपने जिक्र किया कि खारसोंग इलाके में अभी युद्ध नहीं चल पा रहा क्योंकि वो बुरी तरह से पानी से भरा हुआ है।
देखिए, अस्त्रों की बात करें, कितना अस्त्र दे सकते हैं, तो इसमें दो रपट है। एक अंग्रेजी यूके का जो सर्विसेज इंस्टीट्यूट है उसका एक रपट है, और उसके पहले अमेरिका का भी एक थिंक टैंक का रपट है कि कितने इनके पास स्टोर्स है इस जिससे वो अस्त्र दे सकते हैं, ख़ास तौर से एम्यूनिशन दे सकते हैं। दोनों का एम्यूनिशन का स्टॉक कम होता जा रहा है और नेटो के एम्यूनिशन स्टॉक की अगर हालत ये है तो कितना देर तक एम्यूनिशन इस तरह से दे पाएंगे, ये प्रश्न चिन्ह है।
जी।
तो अस्त्रों की अब बचा है सिर्फ एफ सिक्सटीन, एफ सिक्स जिसके बारे में चर्चा हो रही है।
जिसके बारे में खबरें हैं कि वो ट्रेन करेंगे, हाँ, अमेरिका देगा और ट्रेन करेगा।
पर सवाल है लड़, लड़ाई तो ज़मीनी लड़ाई मुख्य रूप से है, और जब से ड्रोन से लेकर ऐसे हथियार आ गया है, उसमें लगता है हवाई जहाज, टैंक्स वगैरह की जो पहले अहमियत हुआ करता था, आज के ज़माने में इतना नहीं है।
हम्म। और सबसे उन्नत किस्म के टैंक आ चुके हैं यहाँ।
सबसे उन्नत किस्म के टैंक्स आ चुके हैं और अभी तक जो रपट है इससे बहुत अच्छा काम किए हैं वो नहीं नज़र आ रहा है।
जी। जी।
वो जैसे कहेंगे कि वॉर में एक नया रूप नया नया रूप ले रहा है, ऐसा नहीं दिख रहा है।
जी।
ये खरसोन इलाका जिसमें ज़ापोरिज़िया न्यूक्लियर पावर प्लांट है, तो इसीलिए इसकी अहमियत है क्योंकि उसको यूक्रेन कब्जा कर लेता है, वहाँ पर कोई एक्सीडेंट होता है तो उसका असर दुनिया पे, ख़ास तौर से यूक्रेन और यूरोप पे काफ़ी पड़ेगा। तो अभी भी यह खरसोन dam का पहला चीज़ जो होता है, जो आप देख ही रहे हैं, नदी कितनी नैरो थी, नदी,
जी। हाँ, जैसे ये हम देख सकते हैं जो वहाँ दिखा रहा है, ये नदी का पूरा रूट है जो यहाँ तक जाता है।
हाँ वो देख सकते हैं यहाँ पर ब्लू काफ़ी दिख रहा है।
हम्म।
ये नदी नीपर नदी है और ये है उसकी पूरी जो वहाँ पर भी है, पर इतना नहीं दिख रहा है।
जी। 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 हम्म।
ये बाँध टूटने के बाद ये पूरा इलाका फ्लड कर चुका है।
जी।
तो रिजर्वायर जो था वो एकदम एक बहुत बड़ा फ्लड किया क्योंकि वो टूट गया।
जी।
तो ये टूटने के बाद जो इलाका क्षतिग्रस्त हुआ सबसे, वो रशियन कंट्रोल इलाके में पानी ज़्यादा फैला क्योंकि वो नीचे है, ये वाला कह, कहेंगे पार जो है थोड़ा ऊपर है, तो इसीलिए यहाँ पर पान बाढ़ जो आई है यहाँ पर ज़्यादा आई है।
ज़्यादा ज़्यादा फैला। जी।
सवाल ये है कि दो तीन हफ्ते में पानी नीचे आ जाएगा, तब नदी में और इतना पानी नहीं होगा तो उसको क्रॉस करना आसान हो जाएगा।
जी।
और रूस के जितने डिफेंसेस थे, कहते हैं कि काफ़ी उस पर नुकसान हुआ होगा, उसको फिर इस्टेब्लिश करना पड़ेगा नदी के तट पे। क्या इसमें यूक्रेन का फ़ायदा होगा, क्या रूस का फ़ायदा होगा, ये सवाल है। ये सवाल हम तो छोड़ देंगे, जो
हाँ, क्योंकि नुकसान तो अभी रूस के इलाके में है और मुझे लगता है कि अगर हमारे दर्शक देख भी सकें वो जो फोटो है, तो भी उससे अंदाज़ा होता है कि जो बाढ़ है वो बहुत भीषण बाढ़ है।
ख़ास तौर से ज़्यादा हुआ। हाँ, क्योंकि बाँध टूटने के बाद बड़े पैमाने पे पानी फैलता है, तो इसीलिए आप देख ही सकते हैं कितने दूर दूर तक पानी गया है।
जी, एक आखिरी चीज़ जो मैं जानना चाहती हूँ, हम हर बार डिस्कस करते हैं, चर्चा करते हैं और दिन गिनते हैं। आज 475वां दिन है और आज हम जब चर्चा कर रहे हैं तब भी देखिए कि नेटो के देश अपनी तरफ से बोल रहे हैं कि हम और हथियार देंगे, उधर से भी आ, बात हो रही है, लोग चिंता, अमेरिका चिंता जता रहा है नॉर्थ कोरिया को लेकर कि वो क्या सहयोग करेगा। मतलब ये सारी खबरें आ रही हैं, मैं खबरों के लिहाज से, क्योंकि दर्शक लगातार इन्हीं खबरों को देख रहे हैं। कहीं से भी 475 दिन जाने के बाद भी, और आपने जैसा कहा सबसे उन्नत हथियारों के इस्तेमाल के बाद भी, कहीं से कोई शांति की राह नहीं निकल रही है। कब तक चलेगा ये युद्ध?
जब तक चलाने की क्षमता नेटो को शक्तियाँ चला पाएंगे तब तक चलेगा, क्योंकि यूक्रेन के ऊपर लड़ाई हो रही है, यूक्रेनियंस जंग करने के लिए तैयार है, अभी भी उनको अस्त्र चाहिए और अगर अस्त्र मिलेगा तो लड़ाई जारी रखेंगे। रूस की तरफ से इस लड़ाई का मतलब यही है कि नेटो यूक्रेन तक न पहुंचे, नेटो में ज्वाइन ना करे। अगर ज्वाइन करता है तो वहाँ पर मिसाइल्स वहाँ नहीं बैठाएंगे, क्योंकि वहाँ से 400-500 किलोमीटर की दूरी में रूस की मॉस्को शहर है, तो वो जिसके इर्द गिर्द सबसे बड़े उनके क्या कहेंगे केंद्र है, पॉलिटिकल, military सब कुछ का।
जी।
तो इसीलिए वो यूक्रेन तक नेटो को आने आने देना नहीं चाहते। अब सवाल जो फॉरेन अफेयर्स की मैगज़ीन है, जो कि उनका कह सकते सेमी ऑफिशियल मैगज़ीन है, वो पर सवाल करना शुरू किया कैसे इससे निकला जाए, क्योंकि ये लड़ाई कोई ऐसे दिशा में नहीं जा रही है जिससे लगता है कि रूस हार जाएगा।
जी।
तो अब सवाल है कैसे इससे निकला जाए। अब इसकी बातें चल रही है, क्या इसको समझौता तो मुश्किल है, क्योंकि रूस का शर्त हम नहीं मानेंगे और रूस हमारा शर्त नहीं मानेगा, और रूस तो हार नहीं रहा है।
और नेटो का शर्त नहीं मानेगा।
तो और एक एक स्टेप करके लड़ाई आगे चल रही है। एफ सिक्सटीन देगी यूक्रेन को, एफ सिक्सटीन से अगर kremlin पे बमबारी करता है जैसे ड्रोन से उन्होंने किया है, तो उसका तो महायुद्ध में परिणत होने का संभावना है।
जी।
तो क्या हो सकता है? तो अब जो बातें आ रही है कि साउथ कोरिया नॉर्थ कोरिया के बीच में 38 पैरेलल एक फ्रोजन वॉर के तरफ से बरकरार है, तो क्या ये फ्रोजन वॉर की तरफ चला जाएगा ताकि एक सीज फायर हो जाए, पर शांति की ऐसी कोई बात नहीं हो।
हाँ। हम्म। जी।
कोरिया में यही हुआ था, शांति का कोई ट्रीटी नहीं है, सिर्फ सीज फायर है।
कोई ट्रीटी नहीं है, बस सीज फायर है, क्योंकि लेकिन दोनों पक्ष तैयार हो गए और अंतरा, लेकिन यहाँ तो बहुत बड़ा स्टेक नेटो देशों का है, तो उम्मीद की जाए कि नेटो के हथियार अब तकरीबन सारे उन्नत हथियार वो उतार चुका है, धन खर्ची हो रहा है।
अगर इस ऑफेंसिव में फेल करते हैं तो बातचीत आएगा कि इस वक्त सीज फायर की तरह हम बढ़े। तो ये आवाज़ जो है बुलंद तभी होगी जब ये बातें शुरू हो सकता है, पर शुरू होने के पहले Counter Offensive कहाँ पहुँचता है, उसका निष्कर्ष क्या होता है, वो देखना पड़ेगा।
जी।
उसके बाद ही अगला कदम।
अभी हमें काफी दिन युद्ध के गिनने होंगे।
मेरे ख्याल से ये तीन चार हफ्ते में इस Counter Offensive का ये तो इस पार नहीं तो उस पार हो जाएगा। लगता नहीं कि उस पार होने की कोई संभावना है। लगता है कि रूस का अपना जो डिफेंस रखा है वो बरकरार रहेगा, बशर्ते कुछ मेजर ब्रेक थ्रू न हो, अभी जिसकी गुंजाइश नजर नहीं आ रहा है।
जी। तो हम बस ये उम्मीद रखते हैं कि शांति की कोई राह निकले और पहले जिस तरह से इस तरह के युद्धों में एक फ्रोजन जोन बनी है उस तरह की कुछ बने।
कम से कम शुरुआत तो एक सीज फायर से हो।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। एक बात जो यूक्रेन युद्ध साफ साफ दिखा रहा है वह यह कि युद्ध एक बार शुरू होकर खत्म नहीं होता। और यहां पर बहुत ध्यान देने की बात है कि यूक्रेन युद्ध को चलाने के लिए नेटो के 31 देश लगातार रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं, कभी हथियार की बात करते हैं, कभी बाकी मदद की बात करते हैं। और इसी बीच जो वहां पर बांध टूटा है, जिस तरह से वहां बाढ़ आई है और बाढ़ की विभीषिका को खत्म होने के बाद क्या यूक्रेन के पास और बढ़त होगी, यानी क्या युद्ध और तेज होगा? यह सारी आशंकाएं हम सबको, पूरी दुनिया को घेरे हुए हैं कि यह युद्ध आखिर खत्म होगा तो कब होगा? क्या कोई सीज फायर की यानी एक शांति की राह निकलने की आसार बनेगी? कम से कम हम सब तो यही चाहते हैं कि युद्ध एक राह ले, शांति की दिशा ले, ताकि ये खून खराबा और हथियार की दौड़ कहीं तो रुके। शुक्रिया।